students, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बेटा बात करने वाले हैं आपकी कार्य पत्रिका तीस के बारे में, जो क्या है, पाठ अक्षरों का महत्व के बारे में से लिया गया है और हिंदी विषय की है और कक्षा छः की है, ठीक है। और आज की तिथि क्या है बेटा, आज की तिथि है उनतीस दस दो हज़ार इक्कीस है। यहाँ पर आपको अपना नेम, यहाँ अपनी टीचर का नेम लिखना है। और बेटा आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर दो दो कॉन्टेस्ट चल रहे हैं और हर कॉन्टेस्ट में विनर होने पर आपको प्राइज मिल रहा है। तो अगर आप कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना चाहते हो ना, तो बेटा वीडियो को कर लेना लाइक, चैनल को कर लेना subscribe और फुल वीडियो को वॉच करते हुए कमेंट जरूर करना और इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना। बेटा अगर राइटिंग कंपटीशन में भी पार्टिसिपेट करना हो कमेंट में बताइएगा, हम आपको लिंक देंगे, वहां से आप ज्वाइन हो जाएंगे। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है प्यारे बच्चों। तो इसमें प्यारे बच्चों दिया गया है कि प्यारे बच्चों आज हम अपनी कक्षा की पाठ्य पुस्तक से जो पाठ पढ़ने जा रहे हैं उसके बिना तो किसी भी विषय को पढ़ना एवं लिखना असंभव है। अनुमान लगाएं कि पाठ कौन सा हो सकता है। अरे वाह, बिल्कुल सही पहचाना है आपने। आज शीर्षक है अक्षरों का महत्व और इस पाठ के लेखक हैं गुणकर मोले। तो चलिए जानते हैं अक्षरों के बारे में। तो चलिए बच्चों जानते हैं पहले जिन्होंने पाठ लिखा है उनके बारे में। तो गुणकर मोले क्या है, मराठी भाषा हैं, यानी कि ये मराठी भाषा में क्या करते हैं, अपनी पुस्तकें वगैरह लिखते हैं। पर इन्होंने 50 से अधिक समय तक हिंदी में लेखन किए हैं, करीब 35 पुस्तक छापी हैं। इन्होंने 35 पुस्तकें जो हैं हिंदी भाषा में भी छापी हैं और वह वह संस्कृतयान के शिष्य थे, यानी कि इनके जो गुरु का नाम था बेटा, उनका नाम क्या था, उनका नाम था संस्कृतयान सिक्स के जो थे शिष्य थे। उन्होंने हिंदी में करीब तीस हजार लेख लिखे हैं और अंग्रेजी में उनकी ढाई सौ से अधिक क्या थी, पुस्तकें थीं। चलिए जानते हैं आगे। चलिए अब नीचे दिए गए गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ें और समझें और फिर नीचे दिए गए प्रश्नों को हल करें। तो अक्षरों की कहानी अब आज क्या है, चालू करते हैं। यह पुस्तक अक्षरों से बनी है, सारी पुस्तकें अक्षरों से बनी हैं, तरह तरह की पुस्तकें हैं, तरह तरह के अक्षर हैं। दुनिया में जब तक करोड़ों पुस्तकें छप चुकी हैं, दुनिया में अब तक क्या है, करोड़ों पुस्तकें छप चुकी हैं और हजारों पुस्तकें रोज छपती हैं। तरह तरह के अक्षरों से हजारों की तादाद में रोज समाचार पत्र छपते हैं और इन सबको मूल में है अक्षर, यानी इन सबके मूल कौन है, अक्षर है। हम कल्पना भी नहीं कर सकते हैं कि यदि आदमी अक्षर को ना जानता हो तो आज इस दुनिया में क्या हाल होता।
कोई कह सकता कि अक्षर हमें अनादिकाल से जानते हैं। अक्षरों का ज्ञान हमें क्या है, ईश्वर से मिला है। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। हमें दिया गया प्रस्तुत पाठ के लेखक का नाम और लेखक का नाम इसमें से कौन सा है। तो देखो पाठ का नाम क्या है, अक्षर, और लेखक का नाम क्या है, लेखक का नाम है बेटा, पाठ का नाम है अक्षरों का महत्व और लेखक का गुणकार मूल्य। ठीक है, इस गद्यांश में किसका महत्व बताया गया है, तो इस गद्यांश में बेटा अक्षरों के महत्व को बताया गया है। इसके बाद बेटा क्या दिया गया है हमें, अब तक कितनी पुस्तकें छप चुकी हैं, तो बेटा करोड़ों पुस्तकें छप चुकी हैं। ठीक है, और पुराने जमाने के अनुसार अक्षरों की खोज किसने करी, तो पुराने जमाने में अक्षरों की खोज किसने करी थी बेटा, तो बेटा इसका आंसर क्या आ जाएगा, ईश्वर ने की। इसके बाद क्या है, निम्नलिखित में से क्या अक्षरों से बना है, तो बेटा पुस्तक भी अक्षरों से बनी है, समाचार पत्र और पत्रिकाएं भी बनी हुई हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, उपयुक्त सभी। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। हमको गतिविधि दी गई है, वचन बदलें। पुस्तक का क्या हो जाएगा बेटा, पुस्तकें हो जाएगा। अक्षरों का क्या हो जाएगा, अक्षर हो जाएगा। पत्रिका का क्या हो जाएगा, पत्रिकाएं हो जाएगा। और पुराने का क्या हो जाएगा बेटा, पुराना हो जाएगा। तो चलिए इसके लिंक बदलकर मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलिए बच्चा लिख लीजिए, यहाँ लिखिए पुस्तकें, यहाँ पर लिखिए अक्षर, यहाँ लिखिए पत्रिकाएं और यहाँ लिखिए पुराना। ठीक है, तो आपका ये क्या हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया है। तो बेटा आगे आपकी ये worksheet क्या होती है, यहीं समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताइएगा, वीडियो लाइक करिएगा, चैनल subscribe करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने की कोशिश करिएगा। धन्यवाद प्यारे बच्चों।